हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सूखा वाला green matar ki sabzi और इसको हम नए तरीके से, यूनिक तरीके से बनाएंगे। इस तरीके से बनाकर आपने कभी भी नहीं खाया होगा। सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली आज की रेसिपी। तो चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने मटर लिया है, एक ग्रीन वाला मटर है, सूखा वाला मटर। तो इसको मैं अभी ठंडा पानी में भिगो कर रखूँगी चार से पाँच घंटे के लिए। आप जल्दी जल्दी फटाफट से बनाना चाहते हैं तो एक घंटे के लिए गर्म पानी डाल सकते हैं। गर्म पानी से क्या होता है ना,
फटाफट से जल्दी जल्दी से मटर भीग जाता है। मुझे तो जल्दी नहीं करना है तो इसलिए मैं इसको ठंडा पानी में भिगो कर रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए ठंडा पानी में ये बढ़िया तरीके से फूल गया है, भीग गया है। तो इसको मैं अभी प्रेशर कुकर में डालकर इसको बॉईल करूँगी। मटर को डालने के बाद इसमें डाल देना है दो कटा हुआ प्याज और दो कटा हुआ टमाटर। इस तरीके से इसको काटना है। फिर इसमें डालूंगी दो हरा मिर्च और इसके साथ में थोड़ा सा कच्चा वाला लहसुन भी इसमें डाल देना है। अब जाएगा इसमें तीन से चार बड़ा चम्मच कुकिंग वाला ऑयल और स्वाद अनुसार नमक डाल दे और थोड़ा सा हल्दी डाल दे। फिर आधा गिलास पानी इसमें डालकर इसको ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटियाँ बजने दे। ये तरीका मैं आप लोगों को क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जो लोग बिगिनर्स हैं, जो लोग नए नए खाना बना रहे हैं, जो लोग स्टार्टिंग में खाना बना रहे हैं, तो उन लोगों को बहुत ही इजी होगा। और उन लोगों को भी इजी होगा जिसके पास सिलबट्टा नहीं होता है, मिक्सी ग्राइंडर नहीं होता है और मसाला बनाना नहीं आता है। इसको फटाफट से इस तरीके से काट कर डाल दे, फिर फटाफट से खाना बना ले।
इसके साथ में खाना हेल्दी भी होगा, क्योंकि मैंने इसमें बाहर का मसाला बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। आप लोगों ने देखा होगा फ्रेंड्स, मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं उसमें बहुत सारे इजी तरीका मैंने बताया है और वो खाना बहुत ही टेस्टी तरीका से मैंने बताया है। जो वो खाना को बनाएगा उस तरीके से बनाएगा तो वो खाना बहुत ही टेस्टी होगा। मैंने इससे बहुत सारा वीडियो बनाया है, बहुत आसान तरीका, बहुत ही इजी तरीका और बहुत ही टेस्टी तरीका उस वीडियो में मैंने बताया है। आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो फ्रेंड्स उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर बात करते करते देखिए हमारा सब्जी भी पक गया है, मटर वाला सब्जी। इस तरीके से ग्रीन वाला सूखा मटर को आप इस तरीके से भिगो कर बनाएंगे तो, तो बहुत ही जल्दी होगा, बहुत ही टेस्टी होगा। मैंने इसमें धनिया पत्ता डाला है। धनिया पत्ता डालकर इसको दो मिनट फिर से पका ले। बस ये अभी हो गया है। फटाफट से इसको प्लेट में सर्व करें। इसको आप रोटी, पराठा, राइस, ब्रेड किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है फ्रेंड्स। बिना मसाला का, बिना टेंशन का, बिना झंझट का बहुत ही टेस्टी लगती है। आप लोग इसको बनाकर ज़रूर खाइए, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye, take care.